फ्रेंड्स नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS vision academy पर। तो देखिए आज हम lab technician exam में ज्योग्राफी का जो भूगोल है आपका, ये ज्योग्राफी का हम जो है आज प्रैक्टिस करेंगे प्रिपरेशन के तौर पर। और ये जो ज्योग्राफी है ये ध्यान रखेंगे, ये आपके सीजी सेट एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन पेपर है, बता दूं पहले ही मैं। और ये 21 जुलाई 2024 को जो एग्जाम हुआ है आपका, वो हाल ही का पेपर है, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किस तरह से क्वेश्चन उठा है इस हिसाब से कुछ क्वेश्चन हम तैयारी कर लें उससे, तो ये जो है हम प्रैक्टिस करेंगे आज, जो है ये सॉल्व करेंगे। और ये भूगोल का क्वेश्चन पेपर है, आप देख सकते हैं ज्योग्राफी का 100 नंबर का पूछा गया है। ये हम जो है 50 क्वेश्चन करेंगे पार्ट 3 के रूप में। ये है ज्योग्राफी का। तो जल्द शुरू करते हैं, और शुरू करने से पहले चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन में ऑल जरूर प्रेस करके रखिए, ताकि विभिन्न जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है उसका तैयारी आप हमारे चैनल के माध्यम से कर सकें। और फिलहाल lab technician का लगातार जो वीडियो प्रोवाइड हो रहा है वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन एक उच्चावच प्रतिलोमन का प्रतिफल नहीं है? देखिए अब अपनति कटक, अपनति घाटी, अपनति कटक, अभिनति कटक और नवानुवर्ती सरिता। तो देखिए सही आंसर इसका होगा अपनति कटक कहा जाता है। क्या है ये जो है उच्चावच प्रतिलोम का प्रतिफल कौन सा नहीं है? तो ये जो है अपनति कटक, ये तीनों प्रतिफल है, ये नहीं है, तो ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः गुरुत्वाकर्षण बल पर प्लवनशीलता बल एक दूसरे के विपरीत कार्य करते हैं, किंतु महाद्वीपीय प्रवाह संबंधी बल में वे एक दूसरे के विपरीत क्यों नहीं कार्य करते? तो देखिए दूसरे का क्या होगा, ये जो है पृथ्वी का घनत्व, ज्वारीय घर्षण, भूमध्य रेखा, पृथ्वी का आकार, तो ये पृथ्वी के आकार के कारण होता है। सेकंड का डी करेक्ट आंसर होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं, प्लेट विवर्तनिकी का सही साक्ष्य निम्न में से क्या है? ये क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, क्योंकि प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत से क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर पार्ट 1 आपने नहीं किया है प्रैक्टिस सेट तो जरूर करने, क्योंकि उसमें एकदम बेसिक क्वेश्चन बताया गया है भूगोल का। चलिए प्लेट विवर्तनिकी का सही साक्ष्य निम्न में से क्या है? तीसरा नंबर का क्वेश्चन, तो ये क्या है, सागरी नितल प्रसरण है। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आप भी स्वयं चेक करके देखें अपना आंसर, कितने क्वेश्चन के आंसर आपसे बनते हैं। निम्न में से कौन एक ढाल की उत्पत्ति के आधार पर ढाल का प्रकार नहीं है कह रहा है। तो देखिए विवर्त, विवर्तनिक ढाल, प्राथमिक ढाल, अपरदनात्मक ढाल और संचयन ढाल। सही आंसर होगा प्राथमिक ढाल। चौथे का जो है बी करेक्ट आंसर होगा। पांचवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, चलिए सुमेलित करना है। तो ये देखिए ढाल प्रतिस्थापन, ये जो है किससे सुमेलित होगा, पेंक से। ए का फोर। ढाल पतन सिद्धांत, ये जो है किससे होगा, ये डेविस का सिद्धांत।
अगला है समानांतर विवर्तन का सिद्धांत सी, तो ये हो जाएगा आपका किंग, सी का टू, फिर बहुल प्रक्रम संकल्पना, तो ये हो जाएगा आपका बचा क्या है थ्री, तो ये हो जाएगा बाउलिंग। तो इस तरह से ए का फोर, बी का वन, सी का टू और डी का थ्री, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा पाँचवें का। चलिए छठवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन रचनात्मक प्लेट किनारे का भाग नहीं है? तो देखिए किनारे का भाग नहीं है पूछा जा रहा है। तो नवीन सागरीय क्रस्ट का निर्माण, ज्वालामुखी क्रिया, सामुद्रिक पर्वत श्रेणियाँ, भ्रंश एवं कगार कगार का निर्माण। तो देखिए डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, रचनात्मक प्लेट के किनारे का भाग भ्रंश एवं कगार का निर्माण, ये जो है नहीं है। तो सिक्स का डी करेक्ट आंसर है। सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए विश्व के 95 डिग्री 95 परसेंट भूकंप निम्न तीन पेटियों में आते हैं। किस किस पेटियों में आते हैं चलिए देखते हैं। परिप्रशांत पेटी, परि आर्कटिक पेटी, मध्य अंध महासागरीय पेटी ये नहीं है। मध्य महाद्वीपीय पेटी इंडो ये भी नहीं होगा। परिप्रशांत पेटी, मध्य महाद्वीपीय पेटी और मध्य अंध महासागरीय पेटी, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सातवें का। आठवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्या कहा गया है यहाँ देखिए, आक्स, यहाँ देखिए ऑब्स्टिजेंट एंटविकलुंग अवस्थाएं, अवस्था की विशेषताएं पहचानिए। तो इसकी विशेषताएं पहचानना है क्या क्या है, चलिए देखते हैं। तीव्र उत्थान दर होता है, सही है। उसके बाद अपरदन चक्र प्रारंभ होता है, ये भी सही है। सापेक्षिक ऊंचाई कम हो जाती है, नहीं होगा। अधिक पार्श्ववर्ती अपरदन, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पे सी करेक्ट आंसर होगा, ए और बी। यह ऑप्शन किस में देखने को मिल रहा है, सी में। तो एट का जो है सी करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए निम्नलिखित प्रक्रियाओं में कौन आर्द्र प्रदेशों में कार्बोनेट चट्टान पर सर्वाधिक सक्रिय होती है? चलिए नब्बे नंबर का क्वेश्चन है ये। तो ये क्या होगा, अपघर्षण, सन्निघर्षण, जलगति क्रिया, संक्षारण। तो सही आंसर होगा संक्षारण। नाइन का जो है डी करेक्ट आंसर है। दसवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अभिकथन से संबंधित है, अभिकथन और कारण। तो अभिकथन है मध्य अंध महासागरीय अंध महासागरीय कटक के दोनों ओर नवीनतम बेसाल्ट की क्रस्ट है। कारण दिया गया है मध्य महासागरीय कटक के दोनों तरफ अभिसारी संचलन चल रहा है। अब देखिए अभिकथन ये सही है किंतु आर गलत है। देखिए मध्य अंध महासागरीय कटक के दोनों ओर नवीनतम बेसाल्ट की क्रस्ट है, बिल्कुल सही है, लेकिन कारण में कहा गया है कि मध्य महासागरीय कटक के दोनों तरफ अभिसारी संचलन चल रहा है, ये नहीं है, ये गलत कहा गया है। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ए सही है किंतु आर क्या है, गलत है। तो देखिए ये हमारा दसवें का सी हो गया। ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस स्थान पर गहन अभिवहन कोहरा पाया जाता है? तो ग्रांड बैंक पर पाया जाता है। ग्यारहवें का ए जो है करेक्ट आंसर है। प्रिपरेशन के तौर पर देख रहे हैं क्योंकि कुछ क्वेश्चन आजकल ज्योग्राफी में थोड़ा सब्जेक्ट अंदर से भी पूछा जाता है, तो ये जो कुछ जीके जो होता है ज्योग्राफी का उसको भी हट करके पूछ लिया जाता है सब्जेक्ट अंदर से, तो उसके लिए ये काम आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं बारहवें का, जब ग्रीष्म काल के कपासी बादलों के द्वारा होने वाली वर्षा धरातल पर पहुंचने के पूर्व ही वाष्पीकृत हो जाती है, तो ऐसी वर्षा क्या कहलाती है। देखिए अब ये क्वेश्चन बन सकते हैं, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये ट्यूबा, मामा, विरगा, थंडर, सही आंसर है ये विरगा कहलाती है। तो बारहवें का जो है सी करेक्ट आंसर है। तेरहवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, वायुमंडल को ध्यान में रखते हुए सौर्य ताप का कमजोर होना मुख्य रूप से निर्भर करता है। ये भी आपके जीके टाइप के क्वेश्चन है, तो ये दोनों क्वेश्चन अच्छे से करें आप, बारहवां और तेरहवां। यहाँ पे देखते हैं चयनात्मक प्रकीर्णन, प्रसरित परावर्तन और अवशोषण। तो इसके कारण वायुमंडल को ध्यान में रखते हुए सौर ताप का कमजोर होना किसके कारण से होता है? चयनात्मक प्रकीर्णन और प्रसरित जो है परावर्तन और अवशोषण के कारण। तो ए जो है करेक्ट आंसर होगा तेरहवें का। चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, चलिए पार्थिव विकिरण जाना जाता है। तो देखिए पार्थिव विकिरण किसके लिए जाना जाता है? प्रतिविकिरण, आकाश विकिरण, प्रभावशाली विकिरण। सही आंसर होगा प्रभावशाली विकिरण। चौदह का सी करेक्ट आंसर है। पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं, अल नीनो की विशेषताएं निम्न में से पहचानिए। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन आपके उठ सकते हैं, अल नीनो वाला क्वेश्चन है ये, अच्छे से देखिएगा। निम्न सूची से पहचानिए इसकी विशेषताओं को। तो देखिए पंद्रहवें नंबर का देखते हैं कौन कौन सा इसकी विशेषता है। महासागरीय सतह के नीचे उष्ण धारा है, ये बिल्कुल सही। और पेरू तट के समीप बहने वाली धारा है ये, ये भी सही है। पश्चिमी प्रशांत महासागरीय तट को उष्ण करने वाली है, ये सही नहीं है। अल नीनो को छोटी बहन के नाम से भी जाना जाता है, ये भी सही नहीं है। तो ए और बी ही केवल करेक्ट आंसर होगा इसका, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है पंद्रहवें का सी। चलिए अगला देखते हैं सोलहवें नंबर क्वेश्चन। यहाँ देखिए सुमेलित करना है। यहाँ देखिए विली विली, देखिए विली विली, तो ये विली विली क्या है? ये ऑस्ट्रेलिया में चक्रवात है। ये विली विली चक्रवात कहाँ है? तो ये अच्छे से याद कर लीजिए, रट लीजिए इतने सारे को, क्योंकि ये अलग अलग रूप में पूछे जा सकते हैं। हालांकि आपके lab technician exam में पूछता है नहीं, ये मायने नहीं रखता, लेकिन और अन्य एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट बन सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और 2024 में पूछा गया तो ये करंट अफेयर से भी जानकारी आप ले सकते हैं इससे, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से करें इसे। चलिए सोलहवें नंबर देखते हैं, ये क्या है? विली विली, ये ऑस्ट्रेलिया का क्षेत्र है, चक्रवात कहाँ का? ऑस्ट्रेलिया, विली विली। फिर उसके बाद टैफू, ये टैफू कहाँ का है? तो ये जापान का है, बी का फोर। और बगुइयो, तो ये बगुइयो जो है ये फिलीपींस का है। और टाइफून जो है ये क्या कहा जा रहा है? टाइफून ये चीन सागर का है, ध्यान रखेंगे, टाइफून चीन सागर का। तो एक बार फिर से रिपीट कर लीजिए, ए का टू, बी का फोर, सी का वन, डी का थ्री। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सोलहवें का। अब चलिए देखते हैं सत्रहवें नंबर का क्वेश्चन, नगरीय स्मॉग के निर्माण में प्रमुख दोषी है। तो देखिए नगरीय स्मॉग के निर्माण में कौन सा है? कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और ओजोन, नाइट्रोजन। तो सही आंसर है नगरीय निर्माण में, स्माग निर्माण में प्रमुख दोषी सल्फर डाइऑक्साइड को माना जाता है। तो 17 का बी जो है करेक्ट आंसर है और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके अभी आगामी एग्जाम के लिए, lab technician के लिए भी। अब देखिए अभिकथन और अभिकथन और कारण से संबंधित क्वेश्चन है। तो अभिकथन और कारण से संबंधित क्वेश्चन में देखते हैं अट्ठारहवें नंबर का क्वेश्चन। अभिकथन क्या है, चलिए देखते हैं। अभिकथन है सूर्य की किरणों का कोण विषुवत रेखा के समीप बढ़ता जाता है तथा ध्रुवों की ओर कम होता जाता है। देखिए क्या कहा जा रहा है, ये बिल्कुल सही है। जो सूर्य की किरणों का कोण विषुवत रेखा, अब यहाँ देखिए इस तरह से हम देखें पृथ्वी को तो ये जीरो अंश अक्षांश है, ये विषुवत रेखा के नाम से जाना जाता है। तो इसके आसपास जितने भी क्षेत्र होते हैं, इसके आसपास जितने भी क्षेत्र होते हैं वहाँ पे क्या होता है, सो ये जो है सूर्य की किरणों का कोण विषुवत रेखा के समीप यहाँ पे अधिक तापमान पड़ता है, क्योंकि सूर्य की किरणें हमेशा यहाँ सीधे चमकती है, तो सीधे चमकने की वजह से ये क्षेत्र गर्म रहता है। और ध्रुवों की ओर जैसे ये ध्रुव है इस ओर बढ़ते जाएंगे, जीरो से फिर साढ़े तेईस अंश अक्षांश, मतलब एक दो तीन ऐसे बढ़ते चले जाएंगे, तो ये 90 डिग्री ये ध्रुवों की ओर जब बढ़ेंगे तो ये क्या हो जाता है, इसका तापमान इसका जो है कम हो जाता है। तो ये बिल्कुल सही है, तापमान कम होते जाता है जब ऊपर बढ़ते जाते हैं, सूर्य की किरणें विषुवत समीप पर बढ़ता जाता है और ध्रुव की ओर कम होते जाता है। कारण है ध्रुवीय क्षेत्रों में सूर्य की किरणों को वायुमंडल के अधिक भाग को पार करना पड़ता है। अब देखिए कथन और कारण बिल्कुल दोनों सही है, किंतु आर अभिकथन का सही स्पष्टीकरण नहीं है। दोनों सही है लेकिन स्पष्टीकरण सही नहीं है। बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है आपका अट्ठारहवें का। चलिए उन्नीसवें नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित परतों को निम्न वायुमंडल से ऊपरी वायुमंडल की ओर व्यवस्थित कीजिए। अब देखिए यही क्वेश्चन पेपर जब हम पुराने सेट एग्जाम का कर रहे थे तो यही क्वेश्चन पेपर पूछा गया था और यही क्वेश्चन अभी भी आया है। आप अन्य एग्जाम में देख लीजिए, cgvyapam का ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आईएमपी टिक कर लेंगे आप इस क्वेश्चन को, ये घुमा फिरा के आता है। चाहे वो ये पूछे कि ओजोन मंडल कौन सा है और समताप मंडल किसके ऊपर रहता है, मतलब आगे पीछे करके ये क्वेश्चन आता है। तो चलिए देखते हैं <clears throat> तो चलिए देखते हैं ये उन्नीसवें नंबर का क्वेश्चन में क्या है। यहाँ पे देखिए अधोमंडल, मध्यमंडल, आयन मंडल, समताप मंडल और बहिर्मंडल। तो क्या लिखा है, परतों को निम्न वायुमंडल से ऊपरी वायुमंडल की ओर व्यवस्थित कीजिए, मतलब यहाँ नीचे से ऊपर की ओर ऐसा व्यवस्थित करना है। तो देखिए उन्नीसवें नंबर क्वेश्चन में देखते हैं, सबसे पहले होगा अधोमंडल, उसके बाद होगा समताप मंडल, उसके बाद होगा मध्यमंडल, उसके बाद होगा आयन मंडल, उसके बाद होगा लास्ट में बहिर्मंडल, आखिरी में होगा ये पांचवा। तो इस तरह से ए डी बी सी और ई ए क्रम है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छे से करिएगा। बीसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, मृत झीलें का उपयोग निम्न में से किन देशों के समूह के लिए किया जाता है? तो देखिए बीस नंबर का क्वेश्चन है किसके लिए किया जाता है, ये स्कैंडिनेवियन देश के लिए। कौन सा? स्कैंडिनेवियन देश के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गर्म जल धारा है। तो गर्म जल धारा कौन सी है? फ्लोरिडा की जो जल धारा है ये गर्म गर्म जल धारा है। 21 का ए करेक्ट आंसर है। अब चलिए देखते हैं 22 नंबर का क्वेश्चन क्या है। देखिए 22 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए 22 है, दक्षिणी अटलांटिक महासागर में निम्नलिखित में समुद्र जलधाराओं का उत्तर से दक्षिण की ओर कौन सा क्रम है? देखिए उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम पूछ रहा है दक्षिणी अटलांटिक महासागर में। तो देखिए ये इसको देखेंगे इसका आंसर क्या है। तो चलिए सबसे पहले हम देखें, यहाँ पे देखिए पहला क्या होगा, ये दक्षिणी विषुवत धारा ये सही है, फिर ब्राज़ील धारा ये भी सही है, दूसरा पहला के बाद दूसरा, फिर उसके बाद आर्क अंटार्कटिक प्रवाह होगा तीसरा में, फिर वेंगे, फिर ये लास्ट आएगा आपका वेंगुएला धारा। तो इस तरह से है, फर्स्ट सेकंड फिर फोर्थ फिर थर्ड। तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा बाईसवें का। चलिए तेईस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा समूह समुद्री जल के अधिक लवणता हेतु उत्तरदायी? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए देखिए थर्ड ट्वेंटी थ्री का, उच्च वाष्पीकरण, उच्च तापमान, उच्च वर्षा। देखिए ये नहीं होगा। समुद्री जल के अधिक लवणता हेतु उत्तरदायी कौन सा है? तो ये देखिए उच्च वाष्पीकरण है, उच्च तापमान है और निम्न वर्षा है। तो ये जो है बी करेक्ट आंसर होगा तेईस नंबर का। चलिए चौबीसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। तटरेखा तथा <coughs> सॉरी तटरेखा तथा प्रतोड़न रेखा के मध्य सागरीय जल के क्षेत्र को कहते हैं। तो देखिए चौबीसवें नंबर का क्या कहते हैं? सर्फ मंडल कहते हैं। ए करेक्ट आंसर है। सुनामी निम्नलिखित के कारण पैदा होती है। देखिए ट्वेंटी फाइव का ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये क्या है? ज्वार भाटा चक्रवात नहीं, अंतः समुद्री भूकंप के कारण होता है। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी फाइव का। चलिए ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ये है आ, कथन और आपका दूसरा है कारण। तो देखिए ट्वेंटी सिक्स में क्या है, चलिए देखते हैं। उत्तरी अटलांटिक महासागरीय मार्ग विश्व का सबसे महत्वपूर्ण महासागरीय मार्ग है, बिल्कुल सही है। उत्तरी अटलांटिक महासागरीय मार्ग विकासशील तथा विकसित राष्ट्रों को जोड़ता है, ये भी सही है, दोनों सही हैं। और अभिकथन आर अभिकथन जो है कारण आर अभिकथन ए का सही स्पष्टीकरण है, ए जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी सिक्स का। चलिए ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। समुद्री टीला जिसका सपाट शिखर होता है किस नाम से जाना जाता है? तो ये निमग्न द्वीप के नाम से जाना जाता है। डी जो है करेक्ट आंसर है सत्ताईस का, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा अच्छा क्वेश्चन पूछा है, हाल ही में पूछा गया क्वेश्चन पेपर 2024 में ही पूछा गया है ये व्यापम द्वारा, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ज्वार भाटा की उत्पत्ति के संबंध में हैरिस द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत का नाम। देखिए अट्ठाईसवें नंबर का क्वेश्चन, तो ये स्थैतिक तरंग सिद्धांत कहलाता है। ए जो है करेक्ट आंसर होगा। उनतीसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए सुमेलित कीजिए। अब ये सुमेलित करना है, एक तरफ तरंग ऊंचाई है तो तरंग ऊंचाई क्या होगा? ये दो क्रमिक तरंग शीर्षों के बीच लंबवत दूरी, ए का फोर। फिर उसके बाद बी का देखते हैं तरंग लंबाई, ये दो क्रमिक तरंग शीर्षों की क्षैतिज लंबाई थ्री होगा।
बी का थ्री। फिर सी का देखिए तरंग प्रवणता, ये होगा तरंग ऊंचाई लंबाई का अनुपात, और लास्ट है तरंगों की संख्या, ये तरंग आवृत्ति होगा। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, महासागरीय जल के तापमान का क्षैतिज वितरण मुख्यतः प्रभावित होता है। तो ये किस तरह से प्रभावित होता है? तो प्रचलित पवनों, अक्षांश तथा महासागरीय जलधाराओं द्वारा। तो थर्टी का सी करेक्ट आंसर है। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। अब देखिए ये निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं। ये भीतरकनिका, ये भीतरकनिका कहाँ है? उड़ीसा में है। ये मैंग्रोव है और ये राज्य है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये अलग अलग करके भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये पूरा एक साथ दे दिया है सुमेलित करने, ये सारे आप रट लीजिए। भीतर करनी, भीतरकनिका हो जाएगा उड़ीसा, भीतरकनिका उड़ीसा हो गया, ठीक है। ए का टू, देखिए थर्टी वन नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, ए का टू। फिर उसके बाद बी का देखिए कुंडापुर, तो ये कुंडापुर कर्नाटक हो जाएगा, बी का थ्री। बेम्बनाड, तो ये बेम्बनाड हो जाएगा केरल में। फिर पीछावरम, ये पीछावरम हो जाएगा तमिलनाडु में। तो ये इस तरह से ए का टू, बी का थ्री, सी का फोर और डी का वन, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा थर्टी वन। चलिए अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र में आहार श्रृंखला के अंतर्गत पोषण स्तर को व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए सबसे पहले स्वपोषित, फिर उसके बाद शाकाहारी आएंगे। जैसे मान लीजिए घास वगैरह है तो घास को टिड्डा खाता है, टिड्डा को मेढक खाता है, इस तरह से व्यवस्थित करना है। तो देखिए थर्टी टू नंबर में हम देख रहे हैं जो है पहला क्या आया स्वपोषित, फिर उसके बाद शाकाहारी, फिर उसके बाद मांसाहारी, शाकाहारी को मांसाहारी खाएगा, फिर उसके बाद आएगा मानव। तो इस तरह से देखिए क्रम क्या होगा इसका थर्टी टू नंबर का। तो ये क्रम जो होगा ये आपका होगा पहला, फिर चौथा, फिर दूसरा, फिर तीसरा। तो ये सही हो, सही आंसर हो जाएगा आपका सी जो है करेक्ट आंसर है। फिर उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा रामसर का जो है कन्वेंशन के अंतर्गत आर्द्र भूमि नहीं है। देखिए थर्टी थ्री में तो ये डल झील, सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है थर्टी थ्री का। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन प्रबंधित पारिस्थितिक तंत्र है। तो देखिए प्रबंधित पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है थर्टी फोर का। तो थर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है, ये कृषि फसलें जो है ये जो है क्या है, ये पारिस्थितिक संसाधन मतलब संसाधन प्रबंधित पारिस्थितिक संसाधन है। देखिए कौन सा संसाधन प्रबंधित पारिस्थितिक संसाधन कौन सा है, तो ये है कृषि फसलें। थर्टी फोर का जो है डी करेक्ट आंसर है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अगला, प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो देखिए थर्टी फाइव में कौन सा कथन सत्य नहीं है, ऊर्जा प्रवाह चक्रीय है, यह कथन सही नहीं, पहला कथन ही सही नहीं, बाकी ये ऊर्जा प्रवाह एक दिशीय है ये सही है। ऊर्जा की सापेक्षिक ह्रास बढ़ती पोषण स्तर को साथ बढ़ावा देती है ये भी सही है। ऊर्जा प्रवाह बहुदिशात्मक नहीं है ये भी सही है। तो देखिए थर्टी फाइव का ए जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला है थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
कथन है और दूसरा है आपका कारण। मानव के द्वारा बहुत सी हानिकारक ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन किया जा रहा है। देखिए 36 में, तो 36 में क्या है, बिल्कुल सही है। और जैव विविधता के ह्रास होने के कारण अम्लीकरण की प्रक्रिया सक्रिय हो जाती है, ये भी सही है। दोनों कथन सही हैं, परंतु आर जो कथन है वो स्पष्टीकरण सही रूप से नहीं किया गया है। तो बी जो है करेक्ट आंसर आपका 36 का। 37 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। अब देखिए ये जो है जो महत्वपूर्ण दिवस है उससे भी क्वेश्चन पूछा गया है, इसको भी आपको पूरे सारे क्वेश्चन को रट लेना है, पूरे सारे को अभ्यास कर लेना है, क्योंकि अलग अलग रूप में भी पूछ सकता है। यहाँ मिलान करे पूछा है, हो सके कभी मान लो ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, एक लौता एक तरफा एक ही दिवस को लेकर के क्वेश्चन बन सकते हैं आपके, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एग्जाम में पूछ दिया गया है। तो चलिए देखते हैं निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित है। सुमेलित है मतलब कौन सा सही है। तो देखिए यहाँ पे विश्व आर्द्र भूमि 2 फरवरी को मनाया जाता है दिवस, ये बिल्कुल सही है। 37 नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, ये सही है। फिर उसके बाद है विश्व जल दिवस 20 मार्च को नहीं बनाया जाता, नहीं मनाया जाता। विश्व बाघ दिवस, देखिए विश्व बाघ दिवस सी, ये 29 जुलाई को मनाया जाता है, ये भी सही है। ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है, ये भी सही है। तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ए सी और डी। अगला क्वेश्चन है 1977 में मरुस्थलीय मरुस्थलीकरण पर सम्मेलन निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया गया था? तो देखिए 38 नंबर का जो क्वेश्चन है ये कब किया गया था, कहाँ? नैरोबी। कौन सा? नैरोबी में। तो ये ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। 39 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम पारिस्थितिकी निकेतन की अवधारणा प्रस्तुत की? तो देखिए पर्यावरण से भी ये संबंधित क्वेश्चन पूछ सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जे जे ग्रिनेल ने, तो ये देखिए एक अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसकी शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता सबसे अधिक है? तो देखिए किसकी? शीतोष्ण वन, उष्णकटिबंधीय सवाना, शीतोष्ण घास का मैदान, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। तो सही आंसर है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। अगला है इकतालीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। सूची फर्स्ट को सेकंड से सुमेलित करना है। देखिए एक तरफ भूगोलवेत्ता है, दूसरा तरफ सिद्धांत है। तो चलिए यहाँ पे क्या होगा आंसर आपका, चलिए यहाँ देखते हैं फोर्टी वन वान थ्यूनेन। देखिए वान थ्यूनेन यह है कृषि अवस्थिति सिद्धांत इन्होंने दिया। अगला है अल्फ्रेड वेबर, तो देखिए अल्फ्रेड वेबर ये है औद्योगिक अवस्थिति सिद्धांत इन्होंने दिया। क्रिस्टॉलर, तो क्रिस्टॉलर का जो है केंद्र स्थल सिद्धांत है सेकेंड। और फिल ब्रिक्स डी ये जो है आपका समावेशी पदानुक्रम सिद्धांत। तो इस तरह से ए का फोर, बी का थ्री, सी का टू और डी का वन। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है फोर्टी वन का। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों की जनसंख्या घटते क्रम में सही है। देखिए कैसा पूछा जा रहा है, तो पूरे अब आपको याद रखना पड़ेगा क्रम को। तो देखिए 42 नंबर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बन सकते हैं ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में, lab technician exam में भी ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। तो देखिए 42 नंबर क्वेश्चन में क्या है, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश और राजस्थान, बिल्कुल सही है ये। ये जो है इसकी 2011 की जनगणना के अनुसार राज्यों की जनसंख्या घटते क्रम में सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र, फिर बिहार, फिर पश्चिम बंगाल, फिर मध्य प्रदेश, फिर राजस्थान। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 42 का। 43 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, जनसंख्या भूगोल के संस्थापक कौन है? अब देखिए जनसंख्या भूगोल के संस्थापक कौन है, तो यहाँ पे देखिए एक और क्वेश्चन हम प्रैक्टिस सेट जब शुरू कराए थे, थंबनेल में आपने देखा होगा भारत का भौतिक सामाजिक आर्थिक भूगोल, उसमें मैं 25 नंबर का क्वेश्चन दिया था, फिर से मैं करेक्शन करा रहा हूँ आपको, ध्यान रखेंगे। उसमें भूगोल का जनक कौन है पूछा गया था क्वेश्चन, तो उस क्वेश्चन को करेक्ट कर लेंगे क्योंकि हिकेटियस भी दिया था उस ऑप्शन में और इरेस्टोथोनिस भी दिया था। तो वैसे इरेस्टोथोनिस को लिया जाता है, लेकिन कुछ बुक में हिकेटियस भी दिया गया है, तो इरेस्टोथोनिस को लेंगे आप क्योंकि यही फाइनल आंसर माना जाता है, और कुछ कुछ में हिकेटियस भी दिया रहता है। अगर इरेस्टोनिस इरेस्टोथोनिस नहीं है तब की स्थिति में हिकेटियस को आप ले सकते हैं। वैसे दोनों हैं, लेकिन संपूर्ण रूप से विद्वानों को मत है कि इरेस्टोथोनिस को माना जाता है। यहाँ पूछा गया है जनसंख्या भूगोल के संस्थापक, तो देखिए जो 25 क्वेश्चन है ये करेक्शन करा दिया गया, तो आप लगातार वीडियो में बने रहा करिए, हर वीडियो जो बनता है उसे आप देखा करिए, क्योंकि कभी कोई गलती हो जाता है तो उसको नेक्स्ट वीडियो में हम सुधरवा देते हैं। अगला देखते हैं जनसंख्या भूगोल के संस्थापक कौन है। यहाँ देखिए 43 नंबर क्वेश्चन, तो ये जो है जी डी ट्रिवार्था है। कौन है? जी डी ट्रिवार्था। डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 43 नंबर का। 44 नंबर का निम्नलिखित में से आधारभूत अनाधारभूत अनुपात निर्धारण की विधि नहीं है, तो ये कौन सा है? बहुचरी विश्लेषण विधि। डी यहाँ भी करेक्ट आंसर होगा। चलिए 45 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। वर्ष भारत में 2011 में लिंगानुपात का औसत क्या था? तो आप सभी जानते हैं ये 940 था। ये यहाँ पे करेक्ट आंसर है 45 का। और ये पुराने एग्जाम में अगर व्यापम में आप उठा लीजिए पटवारी वगैरह एग्जाम, तो आपको देखने को ये क्वेश्चन मिल जाएगा। ये रिपीट हुआ है। आप कहते हैं कि सर रिपीट नहीं होता, ऐसी बातें नहीं है, चाहे वो दूसरे एग्जाम का हो, ये एग्जाम में भी रिपीट हो सकते हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्यों? क्योंकि ये सेट में पूछा गया इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है आपके lab technician में, ये भी ध्यान रखें। हो सकता है क्वेश्चन आ भी जाए ना भी आए, लेकिन हम प्रिपरेशन के तौर पर जरूर देखें कि क्वेश्चन कैसे पूछ रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन है 46 का, विकास ध्रुव सिद्धांत की अवधारणा निम्नलिखित में से किसकी है? तो देखिए 46 में किसकी है ये? ये पेरॉक्स की है। बी जो है करेक्ट आंसर है 46 का। 47 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत को जनसंख्या प्रदेशों में किसने विभाजित किया? तो जनसंख्या प्रदेशों में पी सेन गुप्ता ने विभाजित किया। सी करेक्ट आंसर है। 48 नंबर देखते हैं, चलिए निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए 48 का। तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार केरल सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य है, बिल्कुल सही है। देखिए जनगणना से संबंधित बहुत क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अच्छे से कर लीजिएगा। अब देखिए दूसरा है 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान सबसे कम साक्षरता वाला जिला, बिल्कुल नहीं, राजस्थान नहीं है। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ में साक्षरता का प्रतिशत 70 से अधिक है, बिल्कुल सही। तो फर्स्ट और थर्ड मतलब सी जो है करेक्ट आंसर होगा। देखिए कुट में आंसर लिया गया था। 49 का देखते हैं, निम्नांकित में से किस राज्य में वर्ष 2011 में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या देश में सर्वाधिक है? ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 2011 जनगणना से जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे क्वेश्चन अच्छे से रट लीजिए आप। तो ये मध्य प्रदेश में है, किसमें है? 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजातियों की जो जनसंख्या है ये मध्य प्रदेश में अधिक है। और ये CGPSC और व्यापम की अगर बात करें तो दोनों में ये क्वेश्चन लिया गया है, चाहे वो किसी भी एग्जाम में हो, आप देख सकते होंगे, आप देख भी सकते हैं कि ये क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट था। अंतिम क्वेश्चन है आपका, अधिवास भूगोल उन सुविधाओं से संबंधित है जिन्हें मानव किसी क्षेत्र से दखल करने की प्रक्रिया के दौरान बनाता है, किसने परिभाषित किया है? देखिए किसने परिभाषित किया, तो CF कौन ने किया। तो आज हम 50 क्वेश्चन ही करते हैं। दोस्तों ये वीडियो अधिक से अधिक लोगों को शेयर करना नहीं भूलिएगा, अच्छा लगे तो लाइक जरूर किया करें। 51 नंबर से क्वेश्चन अगर आपको चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताइए कि अगला पार्ट भी चाहिए सर करके, तब आपको अगला वीडियो भी प्रोवाइड कराया जाएगा। अगर नहीं कमेंट करते हैं तो पार्ट फोर्थ ज्योग्राफी का नहीं आएगा, क्योंकि बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। मेरे हिसाब से इसमें बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है जो आपके लिए बहुत अच्छा जो है हेल्पफुल साबित होगा आपके lab technician exam के लिए या अन्य एग्जाम के लिए भी, क्योंकि एकदम करंट में बहुत अच्छे से क्वेश्चन ये 2024 का पूछा गया क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए दोस्तों, आप सभी को शुभकामनाओं के साथ जय हिंद।